हेलो दोस्तों, इस क्वेश्चन में जैसा कि आप देख सकते हैं definite Integration का ये क्वेश्चन है, जिसमें बोला है लिमिट दे रखा है -π/4 से π/4 sin² x d x। तो इसमें हम लोग सॉल्व करने के लिए definite Integration का प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे, जो कुछ इस प्रकार से था, माइनस ए से ए अगर कोई फंक्शन रहता है तो, तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं two zero to a f x d x. If अगर ये कंडीशन एक रहता है कि अगर मेरा फंक्शन जो है, अगर मेरा फंक्शन इवन है तब ये होगा, अगर मेरा जो फंक्शन है, अगर मेरा फंक्शन मान लीजिए ऑड है, अगर मेरा फंक्शन ऑड है तो इसका वैल्यू जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं मेरा फंक्शन कैसा है, पहले चेक करना पड़ेगा। तो साइन स्क्वायर एक्स जो है वो एक इवन फंक्शन है। अब देखिए साइन स्क्वायर एक्स का मतलब क्या है, इसका मतलब है साइन एक्स का आप ऐसा समझ सकते हैं स्क्वायर। तो ये मेरा एक इवन फंक्शन है, इसलिए हम लोग ये प्रॉपर्टी को डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं, उसका ये वैल्यू होगा। तो हम लोग इसको ऐसे लिखेंगे टू, लिमिट हो जाएगा मेरा ज़ीरो से, मेरा यहाँ पे क्या बोला है, ये मेरा माइनस ए से ए है ना, तो ये मेरा जीरो टू ए हो जाएगा, तो ये पाई बाई फोर हो जाएगा। और मेरा जो फंक्शन है वो रह, है sine square x d x. ये बात समझ में आया? तो मेरा क्वेश्चन ये हो गया। अब, अब उसको आप भूल जाइए, ये मेरा क्वेश्चन हो गया, क्योंकि प्रॉपर्टी से हम ये इसको लेके आए हैं। तो अब हम इसको सॉल्व करते हैं। जैसे इसको सॉल्व करेंगे, आप जानते हैं साइन स्क्वायर थीटा का एक फार्मूला हम लोग को पता है। साइन स्क्वायर थीटा जो होता है one minus cos two theta by two होता है, ठीक है। तो अब ये कहाँ से आया, अब ये कहाँ से आया, तो यहाँ देखिए कॉस टू थीटा जो होता है वो two cos square theta minus one होता है, और एक और फार्मूला होता है one minus two sine square theta. तो यहीं से हम इसको डिराइव किए, साइन स्क्वायर थीटा को यहाँ लिखे हैं तो सब उधर चला गया, इस तरह से ये फार्मूला यहाँ, यहाँ से निकला, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे अब हम लोग इसको लिख सकते हैं one minus cos two x by two d x, और ये लिमिट हो जाएगा जीरो से पाई बाई फोर। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। ये जो टू है इसको इंटीग्रेशन का बाहर निकाल लेते हैं, तो ये कुछ इस प्रकार से दिखने लग जाएगा। अब अंदर में बचा है one minus cos two x d x. अब ये सिंपली है, आसान है, बहुत ज़्यादा सिंपल है। ये टू इसको ख़त्म ख़त्म कर दिया, ये बचा बचेगा जीरो से pi by four one minus cos two x d x. अब हम इसको स्प्लिट कर देते हैं, तो जीरो से पाई बाई फोर एक बार हम वन का करेंगे, मतलब कि डी एक्स का करेंगे, और एक बार जीरो से पाई बाई फोर हम कॉस टू एक्स का कर देते हैं, तो कॉस टू एक्स हो जाएगा, ठीक है। अभी इसको डी एक्स का इंटीग्रेशन आप जानते हैं क्या होता है, एक्स होता है। इसमें एक बार लिमिट रखेंगे जीरो से पाई, पाई बाई फोर। अब इसका करेंगे इंटीग्रेशन, तो कॉस टू एक्स का क्या होता है, साइन टू एक्स हो जाएगा, अपॉन में आ जाएगा टू, ठीक है। आप समझ रहे हैं कैसे इसको कर रहे हैं। अब यहाँ पे हम इसको लिमिट रख देंगे जीरो से पाई बाई जीरो से पाई बाई फोर। तो यहाँ पे एक बार जब हम एक्स में पाई बाई फोर रखेंगे तो ये कुछ इस प्रकार से हो जाएगा, और जीरो करेंगे तो वो ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। ये बच्चा यहाँ से हमको दिख रहा है, यहाँ पे साइन टू एक्स है, यहाँ से वन बाई टू को बाहर ले लीजिए, और x के प्लेस पे मतलब कि साइन ये हो जाएगा two into pi by four, और जब माइनस करेंगे तो होल थिंग जीरो हो जाएगा। तो ये हो जाएगा मेरे पास पाई बाई फोर माइनस यहाँ पे हो गया वन बाई टू, और ये इसको ख़त्म किया देख सकते हैं आप, तो बचेगा sine pi by two, sine pi by two, ये टू है, ठीक है। तो ये मेरा सॉल्यूशन आ चुका है, और इसको आप चाहें तो थोड़ा सा सिंपल कर सॉल्व कर सकते हैं इसको आगे। अब यहाँ पे साइन पाई बाई टू का वैल्यू आपको पता है वन होता है, तो आप इसको ऐसे लिख सकते हैं pi by four minus one by two into one, जो आ जाएगा आपका पाई बाई फोर माइनस का हाफ, ये आपका आंसर इस तरह से दिखने लगे।